Hello friends, welcome to Globe Review. दोस्तों, आज हम बात करेंगे मूवी ant-Man wasp Quantumania की। तो दोस्तों, अब तक आपने जो है मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की फ़िल्मों का सबसे बड़ा विलन जो है थैनोस को माना जाता है। तो अब मार्वल क्या कर रहा है, एक नया विलन को प्रेजेंट कर रहा है, जो कि आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा, जिसका नाम कैंग है। तो एंटमैन फ्रेंचाइज की जो तीसरी फ़िल्म है एंटमैन वेस्प क्वांटमेनिया, तो उसका रिव्यू अब हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले मूवी की कहानी का एक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो कहानी स्कॉट लैंग से शुरू होती है, जो कि एवेंजर की दुनिया बचाने के बाद सैन फ्रांसिस्को में जो है आराम की ज़िंदगी बिता रहा है। और इसी टॉपिक पर उसने किताब लिखी है, जिससे कि जो है कैंग फ़ेमस हो गया है और उसे लोग अब जानने लगे हैं। वह अपनी बेटी कैसी के साथ रहता है, जो कि एक साइंटिस्ट है, और वह अपने जीएफ होप और उसके पेरेंट्स जैनेट और डॉक्टर हैक से मिलने जाता है। वहाँ उसे पता चलता है कि उसके नाना के रिसर्च पेपर को पढ़कर उसकी बेटी कैसी ने जो है क्वांटम वर्ल्ड से कनेक्ट करने के लिए एक डिवाइस बनाई है। लेकिन जैनेट को क्या है, ये पसंद नहीं आता है, क्योंकि जैनेट पहले वहाँ जा चुकी है और तीस साल के लिए फंस चुके हैं। दुर्घटनावश जो है सिग्नल जो है कनेक्टेड डिवाइस से क्वांटम वर्ल्ड में चला जाता है और पांचों जो है क्वांटम रियाल्स में पहुँच जाते हैं, जहाँ पर जो है समय का कोई नियंत्रण नहीं है। और दोस्तों, जो क्वांटम वर्ल्ड को मूवी में दर्शाया गया है तो काफ़ी जो है यूनिक तरीके से दर्शाया गया है, जहाँ पर आपको नए नए विजुअल देखने को मिलेंगे, कुछ अतरंगी फीचर देखने को मिलेंगे। अब आइडिया तो लगते हैं और जो है मेहनत भी लगती है इस तरह के जो है विजुअल दिखाने में, तो यहाँ पर जो है मूवी ने काफ़ी अच्छा काम किया है। अब क्वांटम वर्ल्ड में जो एंटमैन है और उसकी जो फैमिली के सदस्य होते हैं, उनका जो सामना होता है कैंग से होता है, जो कि मूवी का सुपर विलन है। और एंटमैन एक बार फिर दुनिया और परिवार को बचाने के लिए कैसे जो है कैंग से लड़ता है, तो उसके लिए आपको यह फिल्म देखनी होगी। तो अब बात करते हैं मूवी के कुछ मेन पॉइंट की। तो डायरेक्शन की बात करें तो मूवी में जो है वेरी गुड डायरेक्शन किया गया है। विजुअल जो है, विजुअल वीएफएक्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखाए गए हैं, जो कि क्वांटम वर्ल्ड में बनाए गए हैं। तो रियल जो मूवी स्टार्ट होती है वो जहाँ पर जब ये पांचों क्वांटम वर्ल्ड में पहुँच जाते हैं तो वहीं से होती है। बाकी जो अतरंगे टाइप के कीचड़ बनाए गए हैं मूवी में, क्वांटम वर्ल्ड में जो दिखाया गया है, विजुअल दिखाए गए हैं, तो वो भी जो है काफ़ी अच्छा प्रेजेंटेशन किया गया है। स्टोरी लाइन जो है मूवी में काफ़ी अच्छी फिट की गई है और एक नाइस एंडिंग जो है मूवी को दी गई है। ओवरऑल अगर मूवी की बात करें तो मूवी में अच्छा काम किया है जो है सभी एंटमैन टीम ने, and it's a nice content and a very good movie. बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि यह मूवी आप।